संस्क्रत के लिए कुछ रोचक तथे, संस्क्रत के बारे में ये 20 तथे जानकर आपको बहुत हैरानी और भारती होने पर गर्व भी होगा। आज हम बताते हैं कि संस्कत के बारे में कुछ ऐसे तत्य हैं जो किसी भी भारत्य का सर गर्व से उचा कर देंगे संस्कत को सभी भाषाओं की जननी माना जाता है संस्कत उत्रागंड की अधिकारिक भाषा है अरब लोगों की दखल अंदाजी से पहले संस्कत भारत की भी रास्टी भाषा थी नासा के मुताबिक संस्कत धर्ती पर बोले जाने वाली सबसे स्पस्ट भाषा है संस्कत में दुनिया की किसी भी भाषा से ज्यादा शब्द है वर्तमान में संस्कत के शब्द कोर्ष में 102 अर्ब 78 करोड 50 लाख शब्द है संस्कत किसी भी विशे के लिए एक अद्भुत खजाना है जैसे हाथी के लिए संस्कत में 100 से ज़्यादा शब्द है नासा के पास संस्कत में तार पत्रों पर लिखी 60,000 पंडुलीपियां हैं जिन पर नासा रिसर्च भी कर रहा है बोफोर्स मैगजिन ने जुलाई 1983 में संस्कत की कंप्यूटर सॉफ्ट्वेर के लिए सबसे बहतर भाषा माना किसी और भाषा के मुकाबले संस्कत में सबसे कम शब्दों में वाक्य पूरा हो जाता है संस्कत दुनिया की अकेली ऐसी भाषा है जिसे बोलने में जीब की सभी मास पेशियों का इस्तमाल होता है अमेरिकन हिंदू यूनिवस्टी के अनुसार संस्कत में बात करने वाला मनुश्य वीपी, मदुवे, कॉलेस्टो और आधी रोग से मुक्त हो जाता है संस्कत में बात करने से मानव शरीर का तंत्री का तंत्र सदा सक्रिय रहता है जिससे की व्यक्ति का शरीर सकारात्मग आवेश के साथ सक्रिय हो जाता है संस्कत स्पीश थैरिपे में भी मददकार वे इकागरता को बढ़ाती है करनाटक के मुतुर गाफ के लोग केवल संस्कित में ही बात करते हैं सुधर्मा संस्कित का पहला अकवार था जो 1970 में शुरू हुआ आज भी इसका ओनलाइन संस्कित उपलब्थ है जर्मनी में बड़ी संख्या में संस्कित भार्षयों की मांग है जर्मनी की 14 उनिवस्टी में संस्कित पढ़ाई जाती है नासा के व्याग्यानिकों के नुसार जब वो अंतरिक्स ट्रैवलर को मैसेज भेजते थे तो उनके वाक्या उलट हो जाते थे इस वज़े से मैसेज का अर्थ बदल जाता था उन्होंने कई भाषाओं का प्रयोग किया लेकिन हर पार यही समस्या आई आखिर में उन्होंने संस्कृत में मैसेज भेजा क्योंकि संस्कृत के वाके उल्टे हो जाने पर भी अपना अर्थ नहीं बदलते जहसे अहम विध्यालम गच्छामी विध्यालम गच्छामी अहम गच्छामी अहम विध्यालम उक तीनों के अर्थ में कोई अंतर नहीं है मैं विध्याले जा रहा हूँ आपको जानकर हैरानी होगी कि कम्प्यूटर द्वारा गनित के सवालों को हल करने वली विदी यानि एल्गोरिधम संस्कत में बने हैं ना कि अंग्रेजी में नासा के व्याग्यानी को द्वारा बनाए जारे छे और साथ जनरेशन सूपर कंप्यूटर संस्कत भाषा पर अथारित है और 2034 तक बनकर तयार भी हो जाएंगे संस्कत सीखने से दिमाग तेज होता है और याद करने की शक्ती बढ़ जाती है इसलिए लंडन और आइरलेंड के कई स्कूलों में संस्कत को कंपलसरी सबजेक्ट बना दिया इस समय दुनिया के स्तारा से ज़्यादा देशों की कम से कम एक युणिवस्टी में तकनीकी सिक्षा के कॉर्ण सेट में संस्कत पढ़ाई जाती है संस्कत के बारे में ये तथे जानकर है ना सबको हिरानी और भार्टी होने पर गर्व